हेलो दोस्तों तो आज मैं आप लोगों को पढ़ाने जा रहा हूँ एक बहुत ही अच्छी सी ट्रिक और ये बहुत ही अच्छे तरह से काम करता है। आप किसी भी इमेज पे यूज़ कर सकते हैं इसको। आपका अगर काम मॉडलिंग का है, किसी फेस को रिटच करने का है या कुछ भी है तो आप इसको यूज़ करके बहुत ही अच्छे से अपने स्किन को रिटच कर सकते हैं यहाँ पे एकदम क्लीन तरीके से। तो आप जैसे देख रहे हैं कि मेरे सामने एक इमेज एक खुली हुई है और इसके फेस पे जो मॉडल है कितने सारे पिंपल है इतने जो भी, तो इसको आप कैसे रिमूव करेंगे एकदम हाई क्वालिटी Retouching के साथ कैसे करेंगे, तो मैं आप लोगों को ये तरीका बताने जा रहा हूँ। ये बहुत ही काम की चीज़ है, आप लोग इसको ध्यान से देखें कि इसको कैसे करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कि हम इस लेयर को एक कॉपी कर लेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया। और फिर इसके बाद मैं क्या करूँगा कि जितने भी हमारे पिंपल्स आएंगे यहाँ पे इनको मैं रिमूव कर लूँगा। नॉर्मल जो अपना हीलिंग ब्रश आता है इससे मैं क्या करूँगा कि जितना क्लीन हो सकता है नॉर्मली पहले ऐसे क्लिक करके हम लोग क्लीन कर लेंगे। ठीक है, जितना आप कर सकते हैं उसको नॉर्मल ऐसे क्लीन कर लीजिए। और फिर इसके बाद हम लोग यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, अभी पहले हटा लेते हैं इसको। तो अब देखिए हम लोगों ने क्या किया कि इस जितने भी पिंपल्स थे नॉर्मल मैंने हीलिंग ब्रश से इसको हमने क्लीन कर लिया है। अब नेक्स्ट जो हमारा काम होता है इसका, अब क्या करेंगे, इस लेयर का एक कॉपी बना लेंगे फिर से। देखिए मैंने एक यहाँ पे कॉपी बना लिया और इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ से ब्लेंडिंग मोड में जाके जो विविड लाइट होता है इसको मैं यहाँ से कर दूँगा। ठीक है, और फिर इसके बाद मैं इसको कंट्रोल आई प्रेस करूँगा अपने कीबोर्ड पे, ये इमेज इन्वर्ट हो जाएगी। फिर इसके बाद मैं इसको कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर दूंगा यहाँ से। ठीक है, ये स्टेप आपका कंप्लीट हो गया। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा होगा, यहाँ फ़िल्टर में जाएंगे। फ़िल्टर मेन्यू से हम लोग यहाँ से सबसे लास्ट में अदर्स में जाएंगे। अदर में हाई पास, हाई पास को ऑन करेंगे यहाँ पे। और ये जो वैल्यू यहाँ पे दिखाता है सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आपको यहाँ पे 20 से 25 के बीच में रखना है। जैसे मैंने 22.2 लिया हुआ है, आप कुछ भी ले सकते हैं, 23, 24, लेकिन 25 के अंदर करेंगे तो आपका जो रिज़ल्ट होएगा वो काफ़ी अच्छा आने वाला है। तो जैसे देखिए मैंने इसको ओके कर दिया सिंपली। और फिर इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ से फिर से फ़िल्टर मेन्यू में जाऊँगा, ब्लर में जाऊँगा, गॉसियन ब्लर में यहाँ से ऑन करूँगा इसको।
और यहाँ पे जो वैल्यू होगी आपकी, ये आप इसको एक से चार के बीच में रख सकते हैं, जैसे मैंने दो रख लिया यहाँ पे, ठीक है, इसको ओके कर दिया। और फिर इसके बाद आपको क्या करना है, इसी लेयर पे मास्किंग ऑन कर लेनी है। यहाँ पे देखिए मैंने मास्किंग ऑन कर ली। और फिर ब्रश लेना आपको, सबसे पहले आप मास्किंग पे कंट्रोल आई प्रेस कर दीजिए, तो ये क्या होगा, डीएक्टिवेट हो जाएगा यहाँ से मास्किंग। फिर आपको क्या करना है, ब्रश लेना सॉफ्ट, और यहाँ से नॉर्मल अपना ब्रश का साइज़ सेट कर लीजिए जितना आपको चाहिए। और फिर यहाँ पे ओपेसिटी थोड़ी सी मैं लो रखूँगा नाइन्टी एट्टी के बीच में, और फ्लो को थोड़ा सा कम रखूँगा फिफ्टी टू सिक्सटी के बीच में, ठीक है, यहाँ रख लेते हैं। और फिर इसके बाद मैं यहाँ पे बस नॉर्मली पेंट करूँगा। आप देखिए, आप ध्यान से देखिए कि यहाँ पे जो स्किन का जो retouching आपका हो रहा है, ये देखिए डिटेल देखिए, एकदम जैसे आपको चाहिए। जहाँ भी आपको लगता है कि ख़राब स्किन हो रही थी वहाँ पे आप इसको ऐसे नॉर्मली पेंट कर सकते हैं। देखिए आपको इसीलिए जूम करके दिखा रहा हूँ कि आपको ये पता चल जाएगा कि कितने अच्छे से ये करता है। देखिए यहाँ पे ये देखिए आपके जितने भी पिंपल्स के मार्क्स थे सारे, ये जितने भी थे सब हट जा रहे हैं। देखिए कितने क्लियर तरीके से हट रहे हैं। तो हम लोग क्या करेंगे कि इसको जल्दी जल्दी अब जहाँ भी हमें चाहिए नॉर्मली इसको, आप इसको चाहें तो जैसे देखिए ज़्यादा हो रहा है तो इसको मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा यहाँ पे फेक नहीं लगना चाहिए। आप जब भी स्किन रीटच करते हैं तो फेक नहीं लगना चाहिए। तो मैं अभी क्या करूँगा कि ब्रश का जो फ्लो होगा उसको थोड़ा सा हल्का कम कर लूँगा, यहाँ पर फिफ्टी कर लेता हूँ। मैंने जैसे बताया था फिफ्टी टू सिक्सटी के बीच में आप रख सकते हैं और इसको आराम से आप इस पर पेंट कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे से काम करेगा। तो जैसे कि मेरा यहाँ पे स्किन का रिटच देखिए कितने अच्छे से हो रहा है, ठीक है। इसको नॉर्मली आप ऐसे पहले एक बार सिंपली जहाँ जहाँ आपको लगता है कि थोड़ा ज़्यादा ख़राब था वहीं पे कर लीजिए। देखिए मैंने जहाँ जहाँ ऐसा लग रहा था मुझे, मैंने सब जगह कर दिया है। यहाँ पे भी थोड़ा सा, और आप इसमें देखेंगे कि कितना डिटेल में ये काम करता है। तो यहाँ पे आपको डिटेलिंग भी इसकी दिख जाएगी। और फिर आपका जैसे बॉडी पे कहीं कहीं पे है तो बॉडी पे भी आप थोड़ा सा इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे कर सकते हो। देखिए तो अब क्या करेंगे, इतना हमारा काम तो हो गया नॉर्मली। अब हम लोग क्या करेंगे, अपने कीबोर्ड पे control shift alt E press करेंगे तो सारी लेयर मर्ज होके एक अलग से लेयर बन जाती है। तो ये शॉर्टकट आप लोग याद रखिएगा, कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट ई, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको यहाँ से कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर देंगे। फिर इसके बाद फ़िल्टर में जाएंगे और फ़िल्टर में आपका कैमरा रॉ फ़िल्टर आप ऑन करेंगे यहाँ से।
तो अब देखिए लोग यहाँ से क्या करेंगे कि स्किन को बैलेंस करेंगे थोड़ा सा, जैसे फेक सी ना लगे तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पे कैमरा रॉ यूज़ किया। तो यहाँ पे बेसिक में जाना, आपको ऐसे ऑप्शन आएंगे, तो बेसिक में जाना और फिर यहाँ पे जो क्लैरिटी है इसको थोड़ा सा माइनस पे ले जाना हल्का सा, तो स्किन की जो स्मूथनेस होएगी इसमें आपकी आ जाएगी। और फिर इसके बाद आपको टेक्सचर को थोड़ा सा बढ़ा देना हल्का सा। देखिए मैं टेक्सचर को यहाँ से बढ़ा देता हूँ। देखिए और स्मूथनेस हमारी जो थी क्लैरिटी की उसको बैलेंस कर लेते हैं थोड़ा सा। और यहाँ से आप लाइट वगैरह, जैसे इसका आप अगर टेम्परेचर मेंटेन करना चाहेंगे इमेज का तो टेम्परेचर भी मेंटेन हो जाना। ठीक है, यहाँ से सब कुछ आप मेंटेन कर सकते हैं, बिल्कुल फेक नहीं लगनी चाहिए इमेज। तो यहाँ से बस नॉर्मली ओके कर दूँगा आप। तो अब देखिए यहाँ पे क्लैरिटी आपकी आ जाएगी। ठीक है, अब इसके बाद मैंने क्या करना है, इसका थोड़ा सा अभी लिप्स पे मैं नॉर्मली एक ब्रश मार देता हूँ पिंक कलर का, कि थोड़ा सा अच्छा लगेगा मेकअप इसका। देखिए मैंने नॉर्मली एक ब्रश लिया और इसको मैं पेंट कर दूंगा बस। इसमें आप लोगों को दो तरीका बता दिया मैंने, retouching भी साथ में हो जाएगी और जैसे किसी का मेकअप करें लिप्स का या कहीं भी, तो आप कैसे इसको कहाँ से बैलेंस कर सकते हो। अब देखिए मैंने पेंट तो कर दिया इसको, यहाँ से मैं क्या करूँगा मल्टीप्लाई कर दूँगा। अब मल्टीप्लाई कर दिया फिर भी ओके लग रहा है, लेकिन अभी भी इसमें पूरा इफेक्ट नहीं आ रहा। तो मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ पे लेयर पे डबल क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखेंगे ब्लेंड if करके आता है, यहाँ से आप इसको चेंज करेंगे एकदम रियल लुक आएगा। तो देखिए ऑल्ट के साथ करेंगे तो यहाँ से स्प्लिट हो जाता है, देखिए यहाँ से स्प्लिट हो जाता है। अगर ऑल्ट के बिना करते हैं तो एक साथ ही मूव होता है। तो यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे ऑल्ट के साथ करेंगे तो आपका जो इफेक्ट होता है वो अच्छे से क्लियर आएगा। जैसे देखिए मैंने यहाँ पे इसको ऑल्ट के साथ यहाँ पे स्प्लिट कर दिया थोड़ा सा, और नीचे वाला आप यहाँ पे अंडरलाइन लेयर वाले जो होता है यहाँ पे भी कर सकते हो। देखिए तो इसकी जो शाइनिंग होती है आपकी ओरिजिनल लुक वाली आ जाएगी, तो ऐसा नहीं लगेगा कि आपने बस ब्रश चला दिया वहाँ पे। तो देखिए जैसे यहाँ पे एकदम ओरिजिनल जो शेडो होती है, लाइटिंग होती है, सब आ जाती है। इसको अगर आपको कहीं पे लगता है कि थोड़ा इरेज करना है हल्का हल्का, तो आप इरेज कर दीजिए।
तो यहाँ पे अगर आप Retouching करते हैं मॉडल की या किसी चीज़ की ऐसे आप, तो आपके लिए बहुत ही यहाँ पे फ़ायदा होने वाला है इस ट्यूटोरियल से। ठीक है, देखें यहाँ पे अब इसका कलर भी आप आराम से चेंज कर सकते हैं, जैसा वो कलर बैलेंस करना है स्किन के अकॉर्डिंग वैसा कर सकते लाइट रखना आप यहाँ से लाइट कर सकते हैं। ये अब आपके पास सारा ऑप्शन यहाँ पे हो जाता है और एकदम रियल लुक देखिए आ रहा है यहाँ पे। तो जैसा रखना है वैसा रख लीजिए आप। ठीक है, तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा।